नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जारखन के दिन भर की खबर जानते हैं नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत हैं सहीत अने अधिकारियों ने कारकरम को लेकर स्वागत है, वहीं स्टेशन और स्टेशन के बाहर वंदे भारत के उध्गाटन को लेकर बड़े-बड़े कट आउट लगाए गए है, स्टेशन परिसर के साथ सार रेलवेट रेक पर भी सज सजा की गई है, जो काफी आकरसक लग रांची स्टेशन से पटना जक्सन के लिए रवाना किया है, बतादे जहरकन बिहार के बीच पहले वंदे भारत के शुरुआत के बीच एक दिल्चस्प बात सामने आई है, दरसल रांची से पटना जा रही ट्रेन में 28 साल की एक ऐसी बच्ची भी सवार थी, जिसके बारे में दावा किया जाता है कि किसी भी रूट में वंदे भारत का उठाटन हो, वह वहाँ जरूर मौजूद होती है और सफर का लुपत उठाती है, इस बच्ची का नाम प्रीत कपूर है, प्रीत की मा नीतु कपूर ने दावा किया है कि वह अपनी बेटी के साथ अब तक वंदे भारत का सफर करने के लिए खास तरपर नाची आए थे, जार्खन में 1896 की बहाली जाल्द, जार्खन में 189 माधिमिक इसकूलों में 1896 की बहाली होगी, इसके साथ 189 सिक्षकेतर करमचारी भी बहाल होगे, मुखे मंत्री है मंस्रीन के देख्षता में सोमवार को हुई केविनेट की बैठक में इससे जुले प्रस्ताओं को मंजूरी दे दी गई है, बतादे बैठक में कूल 43 प्रस्ताओं को हरिजन दी दी गई, मंत्री मंदल सची वाले और निग्राने विभा की परधान सची वं प्रस्ताव मंजूर किया गया है साधी सुदा महिला को हुआ यूती से प्यार तो पती और बच्चों को छोड़ हुई फरार बड़े सहरों के साथ साथ अब छोटे सहर में भी समलेंगी गिता प्रेम बरता जा रहा है ताया मामला साराय ठला थाना छेतर कहा है यहां जमूई से एक महिला एक यूती के प्रेम में पढ़ कर आपने पती और बच्चों को छोड़ कर धनबाज पहुँच गई महिला के पती ने जब इसकी सिकायत जमूई पूलिस से की है तो वह महिला की खोज में धनबाज साराय ठला पहुँची बता दे विरिंदा वन कालोनी से दोनों की गिरफतारी कर जमूई ले गई सराय ठला पूलिस ने बताया कि जमूई की रहने वाली राखी, मिर्धा, ओर्फ, आदिती और सराय ठला विरिंदा वन कालोनी की रहने वाली करिस्मा में फेस्बुक पर दोस्ती हुई थी बात करते करते दोनों में नईदी किया बढ़ गई है रामगर्ण बिधायक सुनीता चोजरी ने 11 नारियल फोड़ कर वरका खना इस्टेशन पर ट्रेन का किया स्वागत भारत सरकार की महत्यकांची रेल परियोजना कोडार्मा हजारी बाग भारका खना भाया रांची तक निरंदर 25 वरसो तक निर्मान कारे किये जाने के बाद मंगलवा को पधान मंत्री नारियल फोड़ कर वन्दे भारत एक्सप्रेस का सोगात छेत्र को लोगों के दिया है बता दे रांची से चल कर वरका खना इस्टेशन पहुचने पर सेना ने वेंड बाजावा पुस पवारसा का ट्रेनों का स्वागत किया वहीं रामगर की विदायक सुनिता चोधरी ने गाया नारियल फोड़ कर वह स्वास्त्रिक चिन बना कर वन्दे भारत एक्सप्रेस को वरका खना से पटना क्लेरवाना किया है मौके पर गीड़ी संसर्चंद्र परकास चोधरी भी सामिल रहे रेलवे द्वारा इस पल को यतिहासिक पल बनाये जाने को लेकर पंजाब रेजिमेंट सेंटर के बैंड दल को भी अमंत्रित किया गया है गुमला में तिन नवालिक छात्राओं के साथ दुसकर्म जारखन के गुमला में तिन नवालिक छत्राओं के साथ दुसकर्म का मामला सामने आया है आरोपी पीडितों में से एक का बॉय फ्रेंड और उसके दो दोस्त है मामला गुमला जिला के बसिया थाना चेत्र का है सभी पीडिता खुटी जीला के राणिया थाना छेतर की रहने वाली है पूलिस ने तीनों आरोपियों गिरफतार कर लिया है आरमभिक जाज में पता चला है कि आरोपि के साथ पीडिता की दोस्ती फेस्बुक सजर्य हुई थी पूलिस ने एक आरोपि को सुन मेर और दो को पंथा जंगल से गिरफतार किया है गातना की छाण बिन की जा रही है पिडिताओ का मेडिकल कराया गया है गातना के समध में जनकारी देते हुए स्डिप्यो विकास लांगूरी ने बताया है कि भसिया के घुन सेरा के मुन्ना गोफ बाइस भसिया ने नवालिक फेस्बुक फ्रेंड को रणिया में मिलने को बुलाया था राज जेपाल ने B.A.U. में देश का पहला गिलोई प्रसंस करन रिशर्च सेंटर का किया उधगाटन जार्खन के राज जेपाल सीपी रधा कृष्ण बिर्षा क्रिसी बीसो विद्याले के 43 वर्ष हो गया है B.A.U. अस्थापना दिवस समारों में राज जेपाल सीपी रधा कृष्ण नों क्रिसी मंत्री बादल पत्रलेक भी सामिल हुए इस दोरान राज जेपाल ने देश के पहले गिलोई प्रसंस करन और अनुसंदान के अंदर का भी सुभारम किया क्रिसी कॉलेज अडोटोरियम में राजेपाल ने कहा है कि B.A.U. ने हाल के दिनों में राश्ट्रिय या अंतरश्ट्रिय अस्तर के संस्थानों के साथ कई A.M.O. किये हैं जो सकरात्मक कदम कहा जा सकता है सदर अस्पताल में अब एक सो रुपे में तीनों टाइम मिलेगा भर पेट खाना सदर अस्पताल में आने वाले मरीजों और उनके अटेंडेंस को अब भोजन के लिए भटाकना नहीं होगा अस्पताल परिसर में केंटीन के लिए प्रवंधन निकाला है संबंधित एजेंसी तीन जुलाई से पहले टेंडर के लिए आवेदन कर सकते हैं वही चार जुलाई को क्रय समीती की ओर से टेंडर खोला जाएगा दरसल सदर अस्पताल के मरीजों के लिए अस्पताल परवंधन की ओर से अभी तक कोई अस्थाई तोर पर भोयन की विवस्ता नहीं की गई है स्वास्थ विभाक के अपर मुक्सचिव डाक्टर अरून कुमार सिंग के निदेश के बाद अस्थाई तरीके से फिलाल मरीजों को खाना मिल रहा है अब आपना केंटीन होने के बाद मरीजों को सहलियत होगी नवरात्र से पहले ट्रेनों में हो रही धराधर बुकिंग नवरात्र के दोरान अब ज़्यादातर ट्रेनों में कनफर्म टिकट मुस्किले है नवरात्र की शुरुआत छोड़िये सोमवार को 24 अक्टूबर यानि विजय दसमी के दीन की बुकिंग खुलते ही कोलकात्ता जमुतवी एक्सप्रेस की सभी सीटे महज 10 मेट में ही फूल हो गाई बतादे वैस्नो देवी के साथ ही मईहर व व विध्याचल जाने वाली ट्रेनों में भी अब गिन्ती ही सीटे बची है जही हाल उत्राखंड जाने वाली दून एक्सप्रेस और कालकात्त तक जाने वाली निताजी एक्सप्रेस का भी है जारखन बिहार के कई सिक्षा संस्थानों से लाखों की ठगी हजारी बाग रांची पतना वा पच्छमित चमपान के कई स्कूलों वा इंस्चूट से 74,29,000 रुपए की धोखा धाड़ी करने के मामला सामने आया है इसकूलों वा इंस्चूट के प्रचारय उप्रचारय वा डारेक्टर ने मामले में रांची पुलिस सिकायत की है सभी ने कम दर पर इसकूटी, लेप्टोप, स्मार्ट बोर्ड वा फोर विलर देने का वादा कर धोखा धाड़ी करने का आरोप रांची के वर्माजी थाना चेतर इस्थीत चुट्टू, नीम्टान, निवासी, सेन विल, सिरिवास्तों पर लगाया है इसे पूर्व रांची के कोको इस्थीत डौन बास को आई टी आई के चोवैलिस करमचायों से भी करिवे कावल लाख रुपए की दोखा धड़ी करने का मावला सामने आया था रांची की सड़कों पर जल जमाओ की स्थीती बारिस आई नहीं की रायधानी पानी पानी हो गई है सड़कों पर जल जमाओ और वाहनों के पानी में फसने के दिल से आम हो गई है दूसरे दिन भी भरपूर बारिस के बाद से रायधानी की सड़कों पर जल जमाओ शुरू हो गया कई महत्यपून सड़कों में पानी निकासी की वेवास्था ही नहीं है ऐसे में मंगलवार को घंटो सड़क पर ही पानी जमा रहा जिससे आने जाने वाले लोग परिशान रहे हलात्या है कि लोगों को पानी में खुच कर आना जाना पड़ रहा है रिम्स के 28 मर्यों की मौत मामले बे जाज शुरू रिम्स में 2018 में हर्ताल के दरान 28 मर्यों की मौत होने के मामले की जाज शुरू कर दिगाई है हाई कोट के निर्देश पस सेवा निवरीत नियाधिस जाज कर रहे है तिन दिन पहले सेवा निवरीत नियाधीस एसके दूबे रिम्स पहुंचे और मामले की पुरी जन कारी ली है रिम्स के लीगल सेल से हरताल के दोरान के सभी दस्तावेज को उपलब्द कराने का निर्देश दिया है लीगल सेल ने MRD दोरा उपलब्द कराये गए मौत के आखणों के सुची तियार कर ली है मौत की पुरी सुची और दस्तावेज उपलब्द कराये जाएंगे ग्यातों की वर्ष 2018 रिम्स में भरती मरीज और उनके परिजनों के बीच बिवाद हो गया था इसके बाद जूनियर डॉक्टर और नर्सों ने हर्ताल कर दी थी हर्ताल का असरया हुए था कि उस दिन 28 मरीजों की मौत हो गई थी इस पुरी मामले में पुलिस ने जूनियर डॉक्टरों और नर्सों पर प्रत्मी की दर्ज की थी लेकिन कोई करवाई नहीं हो पाई थी इसके बाद मामला कोट में पहुचा था जिसमें कोट ने पुछा था कि सरकार ने इस पूरे मामले में दोस्यों पर क्या करवाई की है इसके बाद जाच कराने का अदेश कोट द्वारा दिया गया है धन्यवाद